ये कहानी जैक और मिरी नाम के दो दोस्तों के उपर आधारित है जो की पैसा कमाने के लिए घपा घप वाली वीडियो बनाने के लिए सोचते हैं लेकिन परस्नली एक दूसरे के साथ घपा घप करने के बाद ये दोनों को एक दूसरे से सच्चा वाला प्यार हो जाता है जिस के स्टार्टिंग सीन में हम जैक और मीरी को देखते हैं जो कि फर्स ग्रेड से काफी अच्छे दोस्त थे जिस वज़े से ये दोनों पैंसल विर्या नाम की एक जगह पर एक साथ रहते हैं तब ही यहां से सीन स्विफ्ट होता है और हम जैक को एक काफी शॉप में देखते है जहां जैक काम किया करता था लेकिन जैक का दोस्त जैक से पूछता है कि क्या तुमने मीरी के साथ कपी घपा घप नहीं किया जिस पर जैक अपने दोस्त को बताता है कि मैं मीरी का बस एक अच्छा दोस्त हूँ और उससे जादा कुछ भी नहीं जिसके बाद उसका दोस्त कि तू दोस नहीं चूतिया है अगर तेरी जगा मैं होता तो मैं उसे पेल दिया होता तब ही हम काफी शॉप के अंदर दो लड़कों को देखते हैं जो उधर की साइड में एक वीडियो बना रहे थे और जब जैक उन दोनों को देखता है तो तो जैक को पता चलता है कि वो द ले जाते हैं अगले सीन में हम जैक और मीरी को एक पार्टी में जाने के लिए तयार होता हुआ देखते हैं जब मीरी बातरूमें नहा रही थी तबी अचानक से पानी खत्म हो जाता है जिसके बाद मीरी जैक से हेल्प मागने लगती है लेकिन इन दोनों ने अपना वाटर माँने के चकर में लगा हुआ था और वो रेन नाम की एक लेडी पर डोरे डाल रहा था जिसके बाद वो लेडिस उसे बताती है कि मैं मैरिड हूँ लेकिन इन दोनों को इस बात से कोई फरक नहीं पढ़ रहा था उसके बाद अगले सीन में हम मीरी को बॉपी और उसके दो अपने कैफे में जाते हैं जिसके बाद जैक मेरी को एक आइडिया देता है और वो से बोलता है कि क्यों ना हम घपा घपाली वीडियोस बनाएं लेकिन मेरी ये सुनकर काफी जाधा शौक हो जाती है और वो से वो उसे समझाता है कि हम इसमें कम से कम समय में जादा से जादा पैसा बनाएंगे, ये सुनने के बाद मेरी भी जैक की बात मान लेती है, और वो दोनों मिलकर डिसाइड करते हैं कि अब वो दोनों मिलकर घपागवली फिल्में बनवाएंगे, जिसके बाद जैग अपने एक दोस्त को बोल कर लाइट और कैमरे का जुगाड करवाता है वो सब मिलकर एक खाली जगे को रेंट पर लेते हैं जिसके बाद ये लोग आडिशन भी लेते हैं ताकि इन लोगों को फिल्प बनाने में और भी ज़ादा हेल्प मिल सके पहला दिन तो उनका बहुत ज़ादा अच्छा जाता है लेकिन जब अगले दिन ये लोग बिल्डिंग के पास जाते हैं तो ये लोग देखते हैं कि सरकारी गरमचारी के कुछ लोग उस पुरानी बिल्डिंग को तोड़ रहे हैं और ये वही बिल्डिंग थे जिसे इन्होंने रेंट पर लिया था जिसके बाद इन्हें पता चलता है कि जिस बंदे से इन्होंने वो बिल्डिंग रेंट पर ली थी वो बंदा इनके पैसे लेके वहाँ से भाग गया है और तो और इनका कैमरा और बाकी समान भी उस बिल्डिंग के अंदर ही था जिसके बाद ये सारे लोग उसी काफी शॉप में जाकर बैट जाते हैं जहां पे जैक काम किया करता था तब ही जैक के दिमाग में एक आइडिया आता है और वो सोच दाए क्यों न हम काफी शॉप की ही कैमरे से वीडियो शूट करें ये आइडिया बाकी लोगों को भी काफी जादा पसंद आता है और वो सब लोग सारे कैमरा लाइटिंग मगेरा को वही पर फिट कर देते हैं उसके बाद ये लोग मुवी शूटिंग करने लगते हैं जिसमें कोई किसी और के साथ घपा घप करता है और कोई किसी और के साथ जिसके बाद जैक और मीरी की बारी आती है लेकिन ये दोनों एक दूसरे के साथ घपा घप करने के लिए काफी ज़ादा नर्वस थे क्योंकि इन दोनों के लाइफ में एक वक्त ऐसा भी था जब इन्होंने डिसाइट किया था कि ये दोनों एक दूसरे के साथ घपा घप नहीं करेंगे जिसके बाद ये दोनों पुरानी कसम और पलंग दोनों तोड़ देते हैं और जम के एक दूसरे के साथ घपा घप करते हैं जिसके बाद इनकी मूवी शूट हो जाती है और एक दूसरे के साथ पहली बार घपा घप करने की वज़े से ये दोनों को एक दुसरे से सच्चा वाला प्यार हो जाता है उसके कुछ दिन बाद एक और वीडियो शूट हो रही थी जिसमें जैक को किसी और लड़की के साथ घपा घप करना था लेकिन शूटिंग से पहले वो लड़की काफी ज़ादा घपरा रही थी इसलिए वो जैक से कहती है कि मुझे कैमरे से पहले तुम्हारे साथ एक बार अकेले में घपा घप करना है जिसके बाद जैक भी उसके बाद मान लेता है और वो दोनों कमरे में जाकर अकेले में घपा घप करते हैं ये बाद मेरी को बिलकुल भी पसंद नहीं आती क्योंकि मेरी कही ना कहीं जैक को अंदर से प्यार करने लगी थी जिसके बाद मेरी जैक के पास जाकर उसे पूछती है कि तुमने उसके साथ घपा घप क्यों किया तब जैक उसे जवाब देता है कि जब कुछ दिनों के बाद तुम्हारी भी शूटिंग स्टार्ट होगी तो तुम भी किसी और के साथ पलंग दोड़ोगी ये बाद सुनने के बाद मेरी को काफी ज़ादा गुसा आता है और वो एक नए बंदे के साथ घपा घप करने के लिए उसके साथ चली जाती है लेकिन घपागप के दورान मीरी को realizing होता है कि वो जैक को ऐसे cheat नहीं कर सकती जिस वज़े से वो वहां से तुरंट चली जाती है जिसके बाद मीरी जैक को हर जगे ढूरने लगती है लेकिन जैक को उसे कहीं नहीं मिलता इसके कुछ दिन बाद हम जैक को एक मेले में देखते हैं जहां उसने कार्टून का गैट अप पहन के रखा था जहां लोग अपनी भडास निकालने के लिए उसे अपना निशाना बनाते हैं और उससे जैक अच्छे खासे पैसे कमा रहा था तब ही वहाँ जैक का दोस्ट डैलनी आता है जिसे हमने मुवी के स्टार्टिंग सीन में काफी शॉप में देखा था जहां डैलनी जैक से बोलता है कि भाई तू अच्छा कासा धंदा छोड़ कर ये सब क्यों कर रहा है जहां जैक उसे बताता है कि मुझे ये कम पसंद है लेकिन डैलनी उसे काफी ज़दा जित करने लगता है और वो जैक को अपने पुराने वाले काम ले जाने के लिए बोलता है थोड़ी दिर जित करने के बाद जैक भी उसके बात मान लेता है और वो भी उसके साथ जाने के लिए तयार हो जाता है थोड़ी दिर बाद जैक डैलनी से पूछता है कि मेरी आखिर कहा है तब डैलनी उसे बताता है कि तुम्हारे जाने के बाद मेरी किसी के साथ भी घपा घपाली फिल्म नहीं बनाती और वो बस एक नॉर्मल फिल्मों में काम करती है ये बाद सुने के बाद जैक को भी काफी जादा बुरा लगता है और उसे रेलाइस होता है कि आखिर मेरी के साथ क्या हुआ और शायद इसे मेरी की कदर करनी चाहिए थी जिसके बाद जैक सीधा भागते हों मेरी के पास जाता है और वो उसे माफी मांगता है मेरी भी जैक का इंतजार कर रही थी और वो उसे नाराज नहीं रह सकती थी जिसके वज़े से वो भी उसे तुरन माफ कर देती है और बाद में ये दोनों रिलेशन में आ जाते हैं जिसके बाद ये दोनों फिर से घपागप वाली फिल्में बनाना स्टार्ट कर देते हैं लेकिन अब ये लोग उस फिल्म के अंदर खुद नहीं आते थे ये दूसरों को काम देके उनसे घपा घप वाली फिल्में शूट करवाते थे जिसके बाद इनका काम बहुत अच्छे तरीके से चलने लगता है और इनके लाइफ की सारी नेट फुल्फिल होने लगती है और कुछ इसी तरह से ये मूवी यहां पर खतम हो जाती है ऐसे ही और स्टोरे सुनने के लिए हमारे पेज को लाइक करें धन्यवाद